सब्सक्राइब कीजिए Education Planet यूट्यूब चैनल को और बेल आइकन को दबाइए लेटेस्ट एजुकेशन और टेक वीडियोस सबसे पहले देखने के लिए।
प्रिय विद्यार्थियों, कल हमने साइंस के चैप्टर पाँच, पदार्थों का पृथक्करण, कक्षा छः में ये पाठ हमने कल पढ़ा था। आज इसके प्रश्न उत्तर हम करेंगे। बड़ा ही रुचिकर पाठ था कि किस किस प्रकार से जो पदार्थों को पृथक करने की विधियाँ हैं, कोई हस्तचयन है, थ्रेशिंग है और निष्पावन, चालन, निस्तारण और इसके बाद में कोई वाष्पन है। पृथक्करण की एक से अधिक विधियों का उपयोग, इस प्रकार से हमने ये पूरा पाठ कल पढ़ा था। एक बार इस पाठ का सारांश देख लेते हैं। हस्तचयन, निष्पावन, चालन, अवसादन, निस्तारण तथा निस्यंदन मिश्रणों से उनके अवयवों के पृथक्करण की कुछ विधियाँ हैं। अनाज से भूसा और पत्थरों को हस्त चयन के द्वारा पृथक किया जा सकता है। भूसा अनाज के भारी बीजों से निष्पावन विधि द्वारा पृथक किया जाता है। किसी मिश्रण के कणों की आमाप में अंतर का उपयोग चालन और निस्यंदन प्रक्रियाओं के द्वारा पृथक्करण में किया जाता है। रेत और जल के मिश्रण में रेत के भारी कण तली में बैठ जाते हैं और निस्तारण की विधि के द्वारा जल को पृथक किया जाता है। द्रव तथा उसमें अविलेय पदार्थों के अवयवों को निस्यंदन के उपयोग से पृथक किया जा सकता है। किसी द्रव को उसी वाष्प में परिवर्तित करने की प्रक्रिया को वाष्पन कहते हैं। वाष्पन की विधि का उपयोग द्रव में घुले ठोस को पृथक करने में किया जा सकता है। जिस विलयन में कोई पदार्थ और अधिक न घुल सके, वह उस पदार्थ का संतृप्त विलयन होता है। किसी पदार्थ के विलयन को गर्म करने पर उसमें और अधिक पदार्थ घोला जा सकता है। जल विलेय पदार्थों की विभिन्न मात्राओं को घोलता है। इसके प्रश्न है, हमें किसी मिश्रण के विभिन्न अवयवों को पृथक करने की आवश्यकता क्यों होती है? दो उदाहरण दीजिए। निष्पावन से क्या अभिप्राय है? पकाने से पहले दालों के किसी नमूने से आप भूसे एवं धूल के कण कैसे अलग करेंगे? चालन से क्या अभिप्राय है? रेत और मिश्रण से आप रेत और जल के मिश्रण से आप रेत और जल को कैसे अलग करेंगे? आटे और चीनी के मिश्रण से क्या चीनी को पृथक करना संभव है? और पंकिल जल के किसी नमूने से स्वच्छ जल कैसे प्राप्त करेंगे? उसके बाद में ये कुछ रिक्त स्थान है। तो हम ये सारे के सारे जो इसके प्रश्न हैं उसको लिखित के रूप में देखिए। इसका प्रश्न नंबर एक, हमें किसी मिश्रण के विभिन्न अवयवों को पृथक करने की आवश्यकता क्यों होती है? दो उदाहरण लिखिए। इसका उत्तर होगा, किसी पदार्थ का उपयोग करने से पहले हमें उसमें से हानिकारक या गैर उपयोगी पदार्थों को अलग करना होता है जो इसके साथ मिश्रित हो सकते हैं। शुद्ध रूप में प्राप्त अवयव सुविधापूर्ण तरीके से प्रयोग किया जा सकता है। उदाहरण के लिए हस्तचयन की विधि के द्वारा गेहूं, चावल या दाल से गंदगी, पत्थर, भूसी, रेत, इनके टुकड़ों या इन जैसी थोड़ी बड़ी अशुद्धियों को अलग करते हैं। चावल या दाल को पकाने से पहले आमतौर पर धोया जाता है। जब हम इनमें पानी डालते हैं धूल, तो धूल और मिट्टी के कणों जैसी अशुद्धियाँ इससे अलग हो जाती है। प्रश्न नंबर दो, निष्पावन से क्या अभिप्राय है? यह कहाँ उपयोग किया जाता है? किसी मिश्रण के भारी और हल्के अवयवों को वायु के झोंकों के द्वारा अलग करने की विधि को निष्पावन कहते हैं। साधारणतः किसान इस विधि का उपयोग हल्के भूसे को भारी अन्न कणों से पृथक करने के लिए करते हैं। तीसरा प्रश्न इसका देखिए आप, पकाने से पहले दालों के किसी नमूने से आप भूसे एवं धूल के कण कैसे अलग करेंगे? उत्तर होगा, पकाने से पहले दालों के किसी नमूने से भूसे और धूल के कणों को हम हस्तचयन विधि द्वारा अलग करेंगे। इसके अलावा एक विधि और भी हो सकती है कि दाल में यदि धूल के कण हैं तो फिर उसको पकाने से पहले उसको पानी में डाल के उसकी धुलाई करके भी उसकी मिट्टी अलग की जा सकती है। अगला प्रश्न है, चालन से क्या अभिप्राय है? यह कहाँ उपयोग होता है? अलग-अलग आकारों के मिश्रण के घटकों को छानने की प्रक्रिया को चालन कहते हैं। छलनी सामान्य आकारों वाले अवयवों को छेद से होकर गुजरने देती है, जबकि बड़ी अशुद्धियाँ छलनी में ही रहती है। आटे की मील है, आटे से अनाज के टूटे कणों को अलग करने के लिए इस विधि का उपयोग किया जाता है। इसका उपयोग निर्माण स्थलों पर रेत और सीमेंट के मिश्रण से छोटी गांठ, छोटे पत्थरों को अलग करने के लिए भी किया जाता है।
पांचवा प्रश्न है, रेत और जल के मिश्रण से आप रेत तथा जल को कैसे पृथक करेंगे? उत्तर होगा, रेत और जल को उनके मिश्रण से अलग करने के लिए हम निम्नलिखित चरणों का पालन करेंगे। एक कंटेनर में कुछ समय के लिए मिश्रण को छोड़ देंगे। कंटेनर के तल पर रेत जम जाती है, इसे अवसादन कहते हैं। पानी को धीरे से एक दूसरे कंटेनर में डालेंगे, इसे निस्तारण कहेंगे। और हम रेत के बारीक कणों को हटाने के लिए फिल्टर पेपर का उपयोग भी कर सकते हैं, जिसे निस्यंदन कहते हैं। तो ये हमारे प्रश्न हुए थे। इसके बाद में अगला प्रश्न देखते हैं, छठा प्रश्न। आटे और चीनी के मिश्रण से क्या चीनी को पृथक करना संभव है? अगर हाँ तो आप इसे कैसे करेंगे? हाँ, इसका पृथक करना संभव है। किसी छलनी का प्रयोग करके चालन विधि के माध्यम से आटे के साथ में मिश्रित चीनी को अलग किया जा सकता है। हम उस छलनी से छानेंगे तो आटा छन जाएगा और चीनी के कण बड़े होते हैं तो वो छलनी में रह जाएँगे। अगला प्रश्न है, पंकिल जल के किसी नमूने से आप स्वच्छ जल कैसे प्राप्त करेंगे? पंकिल या मिट्टी मिला हुआ जल से साफ पानी प्राप्त करने के लिए निम्नलिखित चरणों की आवश्यकता होगी। एक कंटेनर में पंकिल जल डालकर कुछ समय के लिए छोड़ देते हैं। कुछ समय के बाद कंटेनर के नीचे अशुद्धियाँ जमा हो जाती है। इस प्रक्रिया को अवसादन कहेंगे। ऊपरी परत साफ पानी की है, इसे दूसरे कंटेनर में डाल देंगे। इस प्रक्रिया को निस्तारण कहेंगे। और जो महीन अशुद्धियाँ हैं, बारीक छोटी अशुद्धियाँ हैं, उसको दूर करने के लिए इसे फिल्टर पेपर की मदद से छान लेते हैं। इस प्रक्रिया इस प्रक्रिया को निस्यंदन कहेंगे। आगे देखिए आप, रिक्त स्थान की पूर्ति करनी है। पहला है, धान के दानों को डंडियों से पृथक करने की विधि को थ्रेसिंग कहते हैं। दूसरा है, किसी एक कपड़े पर दूध को उड़ेलते हैं तो मलाई उस पर रह जाती है। पृथक्करण की यह प्रक्रिया निस्यंदन कहलाती है। समुद्र के जल से नमक वाष्पन प्रक्रिया द्वारा प्राप्त किया जाता है। जब पंकिल जल को पूरी रात एक बाल्टी में रखा जाता है तो अशुद्धियाँ तली में बैठ जाती है। इसके पश्चात स्वच्छ जल को ऊपर से पृथक कर लेते हैं। इसमें उपयोग होने वाली पृथक्करण की प्रक्रिया को निस्तारण कहते हैं। अब इसके आगे चार ये वाक्य हैं, इसमें से सत्य और असत्य अपने को छांटने हैं। दूध और जल के मिश्रण को निस्यंदन के द्वारा पृथक किया जा सकता है, ये असत्य है। मिश्रण को पृथक इस निस्यंदन के द्वारा नहीं किया जा सकता। नमक और चीनी के मिश्रण को निष्पावन के द्वारा पृथक कर सकते हैं, यह भी असत्य है।
चाय की पत्तियों को चाय से पृथक्करण निष्पन्न निस्यंदन के द्वारा किया जा सकता है, यह भी झूठ है। अनाज और भूसे का पृथक्करण निस्तारण प्रक्रम द्वारा किया जा सकता है, यह भी असत्य है। अब इसका अंतिम प्रश्न देखते हैं। जल में चीनी तथा नींबू का रस मिलाकर शिकंजी बनाई जाती है। आप बर्फ डालकर इसे ठंडा करना चाहते हैं। इसके लिए शिकंजी में बर्फ चीनी घोलने से पहले डालेंगे या बाद में, और किस प्रकरण में चीनी अधिक घोलना संभव होगा? तो हमें बर्फ़ डालने से पहले चीनी को घोलनी चाहिए। ठंडे पानी की तुलना में चीनी गर्म पानी में जल्दी घुल जाती है। हम पानी में बर्फ़ मिलाने से पहले अधिक चीनी घोल सकते हैं। तो इस पाठ के पीछे जो प्रश्न उत्तर दिए हुए थे, ये प्रश्न उत्तर पूरे हुए हैं। पूरे पाठ में से आप छोटे-छोटे और भी प्रश्नों का निर्माण कर सकते हैं। आप प्रश्नों का निर्माण कीजिए और किसी प्रश्न में समस्या आती है तो कमेंट बॉक्स में आप लिखकर अपनी समस्या को बता सकते हैं। आपकी समस्या का निस्तारण किया।